नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे NIT Srinagar. यहाँ PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए, और यहाँ बिना नेट जेआरएफ का भी आप एडमिशन ले सकते हो, जितने भी सारे यहाँ सब्जेक्ट है सारे के सारे सब्जेक्ट में। और यहाँ आपको फेलोशिप भी मिल जाएगा फुल टाइम PhD में। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा teachersin channel fully dedicated है उनके लिए जो भी फ्यूचर में एक अच्छा teacher, professor, assistant professor and lecturer बनना चाहते हैं। हम यहाँ टीचर से रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जितने भी सारे सोशल मीडियाज़ है उसको आप फॉलो कीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हो, ये है national institute of technology Srinagar का ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ आप देखिए एक मेंशन किया गया एडमिशन। एडमिशन के नीचे आप देख सकते हो एडमिशन 2021-2022। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ देख सकते हो एडमिशन, एडमिशन, यहाँ एडमिशन 2021-2022। तो मैं इसी के ऊपर क्लिक करता हूँ। आप थोड़ा सा नीचे आओगे आपको यहाँ देखने के लिए मिल जाएगा advertisement for PhD program for all categories. तो यह है इसका notification. तो थोड़ा जूम कर लिया, हाँ, एडवर्टाइजमेंट नोटिस। और यहाँ आप देख सकते हो ये है applications are invited for the enrolment in PhD programs in different departments for the academic session autumn 2021। But यहाँ देखिए डिपार्टमेंट यहाँ मेंशन किया गया है केमिकल इंजीनियरिंग। आप देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट्स है जिस सब्जेक्ट में आप यहाँ एडमिशन ले सकते हो। Energy and environment, biotechnology, then waste water treatment, then nano technology, electrochemical radiation of CO2, then polymers, fuel cell technology, ये सारे के सारे सब्जेक्ट में। इसके अलावा भी और बहुत सब्जेक्ट है। जो भी इस सेक्टर में PhD करना चाहते हो तो आप थोड़ा सा इस वीडियो को पॉज कीजिए और देख लीजिए कि आपका जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट इसके अंदर है कि नहीं। ठीक है, ठीक सिविल इंजीनियरिंग में आप यहाँ देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट्स हैं। तो जो भी सिविल इंजीनियरिंग में करना चाहते हो आप वीडियो को पॉज करके थोड़ा देख लीजिए आपका सब्जेक्ट है कि नहीं। यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में इतने सारे सब्जेक्ट है। उसके अलावा water resource and environmental engineering में फिर से बहुत सारा सब्जेक्ट है। Then हम थोड़ा नीचे चलेंगे, यहाँ देखिए जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग, यहाँ भी बहुत सारा सब्जेक्ट दिया गया है। Then transportation engineering में आप यहाँ देख सकते हो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में भी बहुत सारा सब्जेक्ट है जहाँ आप PhD कर सकते हो। Then geology and rock mechanics और जियो साइंस, इसमें भी आप देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट हैं। ठीक इसी प्रकार कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में आप देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट हैं।
Then electrical engineering, power and energy system में जो भी सब्जेक्ट है आप यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया है। Then power electronics and electrical devices drives, यहाँ भी देख सकते हो कितने सारे सब्जेक्ट मेंशन किया गया है। कंट्रोल एंड ऑटोमेशन में आप देख सकते हो कितने सारे यहाँ सब्जेक्ट मेंशन किया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में आप देखिए कितने सारे सब्जेक्ट यहाँ राइट साइड में मेंशन किया गया है। तो आप जो भी इंटरेस्टेड हो इस सब्जेक्ट में आप थोड़ा देख लीजिए, यदि सब्जेक्ट अवेलेबल है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, इसी प्रकार इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हो कितने सारे subject, mechanical engineering, then meteorological and materials engineering, chemistry, then आप देख सकते हो mathematics, humanities and social science and management, then physics. ये सारे के सारे सब्जेक्ट में आप यहाँ PhD कर सकते हो। और राइट साइड में जो सब्जेक्ट दिया गया है सब्जेक्ट आप वीडियो पॉज करके देख लीजिए, यदि आपको मिलेगा तो अच्छा है। तो अभी चलते हैं आ, इसका जो क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। जैसे कि देखिए यहाँ केमिकल इंजीनियरिंग में मेंशन किया गया है, यहाँ तीन प्रकार का क्वालिफिकेशन। फर्स्ट, आपके पास एक मास्टर्स डिग्री होना चाहिए, एम ई एम टेक, और इसमें कम से कम आपका सिक्सटी परसेंट सी जी पी ए होना चाहिए। और जिन्होंने S C S T category से आते हैं या उनके लिए फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। इसके अलावा जो बी बी टेक के बाद करना चाहते हैं, ठीक है, उनके लिए गेट कंपलसरी है। यहाँ देखिए बी बी टेक के बाद गेट कंपलसरी है और उनका जो परसेंटेज मार्क है ये कम से कम 75% से एबव होना चाहिए या 8.0 सी जी पी ए होना चाहिए। और जो S C S T category से आते हैं उनके लिए 5% का रिलैक्सेशन। देन जो एम एस सी के बाद यहाँ पढ़-, पढ़ना चाहते हैं उनका कम से कम 60% मार्क होना चाहिए या 6.5 सी जी पी ए, और उसके साथ साथ गेट स्कोर होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, गेट या हमारा नेट। देखिए यहाँ जो एमटेक जो मेंशन किया गया है, यहाँ देखिए गेट नेट की कुछ बात नहीं किया गया है, मगर जो बीटेक या एमएससी करके आएंगे उनके लिए यह कंपलसरी है। ठीक इसी प्रकार रिलेवेंट डिग्री भी यहाँ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो कौन सा डिग्री के बाद आप यहाँ इस डिपार्टमेंट में एडमिशन ले सकते हो। ये भी एक बहुत अच्छा चीज़ है, इन्होंने मेंशन किया है। तो देन आप यहाँ देख सकते हो एमएससी में भी आप कौन सा सब्जेक्ट लेकर पढ़ाई करोगे, उसके बाद आप इसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में आप PhD कर सकते हो। ठीक इसी प्रकार सिविल इंजीनियरिंग में आप देख सकते हो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारे के सारे सेम है, डिपार्टमेंट के हिसाब से एम ई एम टेक में 60% चाहिए और बी बी टेक के बाद आप यदि करना चाहते हो गेट के साथ साथ कम से कम 75% मार्क होना चाहिए। देन आ, ये सब होना चाहिए, valid GATE score, then U G C C S S को ये मेंशन किया गया है। ठीक, computer science and engineering, electrical engineering, then electronics and communication engineering, information technology, mechanical engineering, then meteorological materials engineering, then आप यहाँ देख सकते हो केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, ये सारे के सारे सब्जेक्ट केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, ह्यूमैनिटीज़ में आप देख सकते हो यहाँ मेंशन किया गया मास्टर्स डिग्री होना बहुत जरूरी है और उसके साथ वैलिड नेट या गेट क्वालिफिकेशन होना जरूरी है और कैरियर सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। ये सारे के सारे आप देख सकते हो। ह्यूमैनिटीज सोशल साइंस में भी सेम और फिजिक्स में भी सेम है। यहाँ नीचे आप देख सकते हो आपको ये जो प्रोसीजर है ये सारे के सारे ऑनलाइन है। यहाँ मेंशन किया गया the candidates have to apply online using the link. इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए जो फी जो रखा गया है जनरल के लिए रखा गया है पंद्रह सौ रुपया, ठीक है, आ, जिसमें हमारा ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर भी आ जाते हैं। इसके बाद सात सौ पचास रुपया रखा गया है S C, S T, E W S and P W D candidate के लिए, ठीक है। इसको भी आपको ऑनलाइन ही फी पेमेंट करना पड़ेगा। Application will be screened by the concerned department and a list of the eligible candidates will be made available on the institute website, ठीक है। और बाकी एडमिशन कैटेगरीज आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पांच प्रकार का कैटेगरी यहाँ मेंशन किया गया है। एक है फुल टाइम, जहाँ आपको फुल इंटर्नशिप मिल जाएगा इंस्टीट्यूट के तरफ से। देन फुल टाइम स्पॉन्सर्ड, आप यदि किसी ऑर्गेनाइजेशन हो और आपका जो जो टोटल जो PhD का जो खर्च है ये यदि कोई ऑर्गेनाइजेशन उठाना चाहता है तो वो अच्छा है, इसको स्पॉन्सर्ड PhD बोला जाता है, आपको एक रुपया देना नहीं पड़ेगा। Then part time sponsored, again आप यदि पार्ट टाइम में PhD करना चाहते हो और आपका जो पैसा है सारे के सारे कोई ऑर्गेनाइजेशन देना चाहता है। Then full time, full time में जो यूजीसी का जो नेट, सीएसआईआर का नेट या गेट या इंस्पायर का जो फेलोशिप होता है उसके थ्रू में जो आएंगे वो भी यहाँ फुल टाइम PhD कर सकता है। देन पार्ट टाइम स्पॉन्सर्ड आप यहाँ देख सकते हो मेंशन किया गया है। देन डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या चाहिए एप्लीकेशन फॉर्म भरने समय, यहाँ थोड़ा आप देख लेना। Then sponsored full time and part time candidates have to produce the following documents at the time of enrolment. तो जो भी स्पॉन्सर्ड स्टूडेंट है जो पार्ट टाइम में या फुल टाइम में PhD करना चाहते हैं उनके लिए थोड़ा एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट चाहिए, आप यहाँ देख सकते हो। Then exemption, all sponsored categories are exemption from the NET, GATE, JEST. जो भी स्पॉन्सरशिप में PhD करना चाहते हैं उनके लिए नेट, गेट, जेस्ट की ज़रूरत नहीं है। सिंपल मास्टर्स के बाद, वो मास्टर्स के बाद या डिग्री के बाद वो यहाँ PhD कर सकता है। देन यहाँ आप थोड़ा सा नीचे आप यहाँ देख सकते हो, admission categories under the four and five are exempted from the appearing in the written test. यहाँ और एक चीज़, यहाँ देखिए, यहाँ और एक चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है नंबर ट्वेल्व में, candidates whose final years result is yet to be declared are also eligible to apply. तो जिन्होंने भी फाइनल ईयर सेमेस्टर में है या फाइनल ईयर में है वो भी एलिजिबल है यहाँ अप्लाई करने के लिए, तो वो भी यहाँ PhD कर सकता है। देन इम्पोर्टेंट असेंशन आप यहाँ देख सकते हो, जिसमें मेंशन किया गया कि हॉस्टल के लिए फीमेल के लिए हॉस्टल अवेलेबल है और डिपार्टमेंट के हिसाब से देखा जाएगा, यदि बॉयज़ के लिए हॉस्टल है तो आपको भी मिल जाएगा। बाकी कॉन्टैक्ट पर्सन का नंबर, बाकी हेल्पलाइन नंबर यहाँ दिया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। देन एक्टिवेशन ऑफ लिंक यहाँ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। और यहाँ देखिए इंपॉर्टेंट डेट यहाँ मेंशन किया गया है। इंपॉर्टेंट डेट में आप यहाँ देख सकते हैं ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है जुलाई दो, दो तारीख से, ठीक है। और इसका जो लास्ट डेट है ये है जुलाई 21, इसको थोड़ा आप याद रखना, इसका जो लास्ट डेट है ये है जुलाई 21, ठीक है। Date of entrance exam test will be notified on institute website. Institute के वेबसाइट में आपको बता दिया जाएगा। जो भी थ्रू एंट्रेंस टेस्ट यहाँ एडमिशन लेना चाहते हैं उनका डेट आ, बता दिया जाएगा इन फ्यूचर में। तो ये था इसका डिटेल्स। जो भी इंटरेस्टेड हो यहाँ PhD कर सकते हो। और यदि कुछ स्पेशल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। So thank you, all the best.